गाइस अपने पिछले सेट ऑफ वीडियोस में मैंने आप लोगों को बताया था वर्डप्रेस की Hosting के बारे में, लोकल डब्ल्यूपी नाम के टूल के बारे में हम लोगों ने बात की थी, जिसमें हम लोगों ने देखा था कि इस तरह से वर्डप्रेस को लोकली सेटअप किया जा सकता है बिना किसी हैसल्स के। आज मैं आप लोगों को Hosting के बारे में बताऊंगा कि यार ये Hosting वर्ड इतना पॉपुलर है, बट ये Hosting का एग्जैक्टली मतलब क्या होता है। सबसे पहले तो आप लोगों को ये चीज समझनी पड़ेगी कि क्लाइंट और सर्वर क्या होता है और वेबसाइट्स किस तरह से काम करती हैं। अगर आप लोग अपनी वर्डप्रेस की वेबसाइट बना रहे हैं या फिर आप किसी भी तरह की वेबसाइट बना रहे हैं फॉर दैट मैटर, एग्जैक्टली चीजें काफी सेम होती हैं। वर्डप्रेस भी एक सीएमएस है, वो भी एक वेबसाइट है जो कि एक सर्वर पर होस्टेड है और उस सर्वर से क्लाइंट को सर्व करती है। सर्वर ओनर ओन करता है, यानी कि जो भी ओनर है, अगर मैं मेरी वेबसाइट का मालिक हूँ CodeWithHarry डॉट कॉम का, तो उसके सर्वर का एक्सेस सिर्फ मुझे है। मैं उसके सर्वर में जाकर चीजें चेंज कर सकता हूँ, डेटाबेस को एक्सेस कर सकता हूँ और बहुत सारे काम कर सकता हूँ। क्लाइंट जो कि आप सभी लोग हो जो कि वेबसाइट पे जाते हो, कंटेंट को रीड करते हो, या फिर आप लोग फेसबुक पे जाते हो, गूगल पे जाते हो, आप सब क्लाइंट्स हो। मैं भी क्लाइंट हूँ गूगल डॉट कॉम का, फेसबुक डॉट कॉम का, यानी कि मैं वहां पर जाऊंगा, जो भी सर्वर मुझे भेजेगा मेरी रिक्वेस्ट के रिस्पॉन्स में वो मैं एक्सेप्ट करूंगा और उसको एक्सेप्ट करने के बाद मैं कंटेंट को कंज्यूम करूंगा। तो जो क्लाइंट होता है वो सिर्फ JavaScript, HTML, CSS जो उसे मिलती है उसको रन कराता है अपने पीसी में, उसका क्रोम ब्राउजर उसको पार्स करता है, और जो सर्वर होता है, सर्वर का काम यहाँ पर यह होता है कि वो सही उचित तरीके से HTML, CSS और JavaScript को भेजे। अब अगर वर्डप्रेस का आप लोग इस्तेमाल कर रहे हो तो वर्डप्रेस इंस्टॉल किया जाता है सर्वर पे, और वर्डप्रेस इतना इंटेलिजेंट होता है कि उसे पता होता है कि किस तरह से क्लाइंट को डेटा भेजना है। जब आपकी वर्डप्रेस वेबसाइट पर कोई भी आता है तो कौन से पोस्ट को कहां पर दिखाना है, किस तरह से दिखाना है, ये सब जो भी आपका वेबसाइट ओनर सेट करेगा उसके हिसाब से आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर वर्डप्रेस की एक अच्छी Hosting को चूज करना इंपॉर्टेंट क्यों बन जाता है, इसके बारे में आपको बताता हूँ। अगर आप लोग एक अच्छी वर्डप्रेस की Hosting को चूज करते हैं तो आपकी वेबसाइट की स्पीड तेज होगी, आपके लिए मेंटेनेबिलिटी अच्छी होगी, आपको एक अच्छा एक्सपीरियंस अगर डैशबोर्ड देता है तो साइट को मेंटेन करना आप लोगों के लिए आसान होगा। फिर उसके बाद अगर आप लोगों को कुछ और फीचर्स मिल जाते हैं जैसे कि ईमेल्स वगैरह Hosting के साथ, तो ये सब चीजें भी मैटर करती हैं। तो यही चीज मैं आप लोगों को अभी बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। एक और फीचर होता है सीडीएन का। सीडीएन का मतलब होता है कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, और कॉन्सेप्ट सीडीएन का ये होता है कि मान लो मैं यहाँ पर बैठा हूँ इंडिया में और मेरा कोई यूजर है वो लंदन में बैठा है, तो अगर मेरा सर्वर इंडिया में है तो all the way till London मेरा डेटा जाएगा और लेटेंसी तो आएगी यार जब इतनी दूर डेटा जाएगा। तो सीडीएन क्या करता है कि डिलीवरी नेटवर्क्स होते हैं बहुत सारे अलग अलग डेटा सेंटर्स में, जैसे कि लंदन में एक होगा, अमेरिका में एक होगा, ऑस्ट्रेलिया में एक होगा, रशिया में एक होगा, और वहीं के वहीं मेरे क्लाइंट्स को सर्व कर दिया जाएगा कंटेंट। ये कंटेंट कैश्ड किया जाएगा। जो मेरा ओरिजिनल सर्वर है वो तो इंडिया में है, लेकिन जैसे ही पहला रशिया का यूजर आएगा, रशिया का कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क जो है अपने पास कैश कर लेगा उस डेटा को, और अगर कोई दूसरा विजिटर रशिया का आएगा तो उसको वहीं के वहीं वो कैश्ड डेटा मिल जाएगा। इससे वेबसाइट की स्पीड काफी तेज हो जाती है, और वेबसाइट की स्पीड के तेज होने का मतलब गूगल रैंकिंग्स अच्छी हो जाती है। तो जो वेबसाइट की स्पीड है वो गूगल रैंकिंग्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जितनी ज्यादा आपकी वेबसाइट उतनी बढ़िया रैंकिंग्स।
अब Hosting के टाइप्स के बारे में यहाँ पर बात करना चाहता हूँ। सबसे पहला टाइप Hosting का आता है शेयर्ड Hosting, और जैसे कि नाम बताता है बहुत सारे लोग इसको शेयर करते हैं। शेयर्ड Hosting फेमस इसलिए बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये सस्ती होती है। शेयर्ड Hosting इसलिए सस्ती होती है क्योंकि एक सर्वर बनाता है आपका Hosting प्रोवाइडर और सबको बांट देता है उसको किसी ना किसी तरीके से एक डैशबोर्ड बना के, और सेम फिजिकल सर्वर पर बहुत सारे लोग अपनी वेबसाइट्स को होस्ट करते हैं। लिमिटेशंस क्या है? लिमिटेशंस ये है कि अगर आपका ट्रैफिक बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तो आपकी वेबसाइट स्लो हो जाएगी, क्योंकि इतने सारे ट्रैफिक को हैंडल करने के लिए किसी भी तरह से बैंडविड्थ उतनी अनलिमिटेड तो होती नहीं है किसी भी सर्वर की। तो मान लो अगर आपके Hosting प्रोवाइडर ने ये एस्टिमेट लगाया कि यार आपके सर्वर से दस हजार क्लाइंट सर्व होंगे मैक्सिमम टू मैक्सिमम, तो उन दस हजार क्लाइंट्स तक के कैप के लिए उस सर्वर को बनाया गया है। अब मानो तीन ऐसे बड़े बड़े क्लाइंट्स आ गए एक शेयर्ड Hosting पे जो कि दस दस हजार यूजर्स को एक साथ सर्व कर रहे हैं। आपका जो वो फिजिकल कंप्यूटर है ना, जो कि आपके Hosting प्रोवाइडर ने आपको दिया हुआ है, उसकी रैम, सीपीयू कुछ ना कुछ जो है फुल हो जाएगा, वहां पर बॉटलनेक आने लग जाएगा रिसोर्सेज में, आपकी साइट डाउन हो जाएगी। और अगर आपके Hosting प्रोवाइडर ने लिमिट लगा रखी है आपके लिए, जो कि लगाई रखी होगी, तो वो लिमिट जो है अगर आपने जैसे ही हिट करी आपकी साइट डाउन हो जाएगी, आपके यूजर्स इंपैक्ट होंगे। लेकिन अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो शेयर्ड Hosting अच्छी आपके लिए इसलिए है क्योंकि ये बहुत सस्ती होती है, इनफैक्ट सबसे सस्ती होती है, और आप लोग स्टार्ट आउट कर सकते हैं। फिर यार अगर आपके पास यूजर्स है उसका मतलब आपके पास पैसा आ रहा है, आपके पास पैसा आ रहा है, इसका मतलब आप स्केल कर सकते हो, आप ले सकते हो बेटर Hosting, आप ले सकते हो डेडिकेटेड Hosting। चलो मैंने अभी तक शेयर्ड Hosting के बारे में बताया, डेडिकेटेड के बारे में भी आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले आपको बताना चाहता हूँ मैं क्लाउड Hosting के बारे में। तो क्लाउड Hosting है वो रिलेटिवली एक नई टेक्नोलॉजी है। इसमें क्या होता है कि जो आपकी साइट होती है वो ऑन द क्लाउड रहती है। इसका मतलब ये होता है कि जो भी आपका प्रोवाइडर क्लाउड Hosting को प्रोवाइड कर रहा है, ये उसकी जिम्मेदारी होती है कि आपकी साइट को कैसे होस्ट करे। आप ये नहीं कह सकते कि मुझे सर्वर दो, वो कहता है यार मुझे सर्वर के बारे में पता ही नहीं, तुम तो यार अपनी साइट ले लो, ये डैशबोर्ड है, तुम्हारी साइट यहाँ से चलेगी, और तुम्हें अगर स्केल अप करना है, रिसोर्सेज ज्यादा चाहिए तो मुझे बताओ, मैं रिसोर्सेज ऊपर कर दूंगा, तुम्हें थोड़े पैसे ज्यादा पे करने पड़ेंगे। तो इस तरह से चलती है क्लाउड Hosting। ये रिलेटिवली एक बहुत अच्छा ऑप्शन इसलिए होता है शेयर्ड Hosting से क्योंकि क्लाउड Hosting के प्लान आजकल काफी अफोर्डेबल हो गए हैं और उसी के साथ साथ बहुत सारे एड ऑन्स मिलते हैं जिसके बारे में भी आपको आगे बताने वाला हूँ मैं। इसके बाद एक और Hosting के बारे में बताता हूँ जो कि है वीपीएस Hosting। मैंने आपको शेयर्ड Hosting के बारे में बताया, क्लाउड Hosting के बारे में बताया, अब मैं आप लोगों को बताऊंगा वीपीएस के बारे में। VPS stands for virtual private server. यहाँ पर क्या होता है कि आपका जो Hosting प्रोवाइडर है वो कुछ इस तरह का सॉफ्टवेयर अपने डेटा सेंटर पर इंस्टॉल कर देता है सच दैट आपको ये प्रतीत होता है कि आपको एक दो जीबी रैम का या लेट से टू वी सीपीयू का एक सर्वर मिल गया है और मान लो उसमें वन टीबी की एसएसडी लगी हुई है। आपको एसएसएच जो मिलेगा टर्मिनल, यानी कि आपको जो एक्सेस करने को मिलेगी मशीन, उसको देखकर ये प्रतीत होगा आपको कि आपको एक फिजिकल दो जीबी रैम वाला सर्वर मिल गया है, बट एक्चुअल में आपके जो Hosting प्रोवाइडर है उसके डेटा सेंटर पर मे बी बहुत सारी बड़े बड़े सर्वर्स रखे हों या फिर मान लो बहुत सारी मल्टी प्रोसेसर यूनिट्स रखी हों, वो उसकी मर्जी है वो किस तरह से मैनेज कर रहा है, किस तरह से चीजों को रख रहा है। लेकिन आपको प्रतीत वो ऐसा कराएगा कि जैसे आपके पास एक सर्वर है, मान लो टू जीबी रैम का है जो भी आपने खरीदा है, और उसके लिए आपको एक कॉस्ट जो है वो लगेगी और वो काम भी बिल्कुल वैसे ही करेगा जैसे आपका एक फिजिकल दो जीबी रैम वाला कंप्यूटर करता है। फायदा क्या है, मान लो मैं चाहता हूं कि मेरे पास दस कंप्यूटर्स हों, दस वर्चुअल प्राइवेट सर्वर्स हों, दस की दस में अलग अलग आईपीज मुझे चाहिए, कुछ ऐसा करना है मुझे कि दस अलग अलग आईपीज चाहिए, तो मैं उन दस अलग अलग आईपीज वाला कंप्यूटर ले सकता हूँ। तो फायदा ये होता है। तो आप उसको एक पर्टिकुलर मशीन की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको एक डेडिकेटेड सर्वर लेने की जरूरत नहीं है। एक तो वो वर्चुअल होता है तो सस्ता होता है, क्योंकि आपका Hosting प्रोवाइडर कुछ नहीं कर रहा है, बस वो एक बड़े सर्वर में कुछ इस तरह के सॉफ्टवेयर वगैरह इंस्टॉल कर रहा है या कुछ भी कर रहा है, जिससे कि आपको वो ऐसा प्रतीत करा रहा है कि आपके पास उसका एक हिस्सा आएगा, उसके पास जो टोटल Hosting है, उसके पास जो टोटल रिसोर्सेज लगी हुई है उसका एक हिस्सा आएगा, और आप सिर्फ उस हिस्से को इस प्रकार से इस्तेमाल कर पाओगे जैसे कि आप एक्चुअल में एक टू जीबी रैम वाली मशीन को इस्तेमाल कर रहे हो। तो वर्चुअल प्राइवेट सर्वर भी काफी ज्यादा पॉपुलर होते हैं और आप लोग को अलग अलग Hosting प्रोवाइडर्स के पास मिल जाएंगे। और वर्चुअल प्राइवेट सर्वर्स जो होते हैं उनका इस्तेमाल टेस्टिंग के लिए भी किया जाता है। जैसे मान लो मैं ये टेस्ट करना चाहता हूँ कि क्या दो जीबी रैम में WordPress Hosting चलती है कि नहीं चलती है, और चलती है तो कैसे चलती है, और क्या कोई प्लगइन मैं इंस्टॉल करता हूँ लेटेस्ट से एलिमेंटर तो वो चलता है कि नहीं चलता है, इस तरह की चीजें मैं कर सकता हूँ। तो ये चीज करने के लिए बहुत ज्यादा काम आता है, और अलग अलग आईपीज आपको चाहिए तो बहुत ज्यादा काम आता है वीपीएस। अब मैंने आपको बताया शेयर्ड Hosting के बारे में, अब मैंने आपको बताया क्लाउड Hosting के बारे में, मैंने आप लोगों को बताया वीपीएस के बारे में। अब चौथी Hosting होती है डेडिकेटेड Hosting। ये सबसे सिंपल Hosting होती है, महंगी Hosting भी होती है। इसमें आपको एक एक्चुअल में फिजिकल सर्वर मिलता है, यानी कि एक एक्चुअल मशीन रखी हुई होती है डेटा सेंटर पर जिसमें दो जीबी रैम होगी या आठ जीबी रैम होगी, जो भी मशीन आपने ली है, और जो सीपीयू आपको बताया जा रहा है ना कि ये सीपीयू मिलेगा, वही वाला सीपीयू भी मिलेगा आपको, और आप उसके हिसाब से यहाँ पर काम कर सकते हो, और उसी के हिसाब से आप लोग जो है अपना जो भी वर्कलोड वगैरह है वो डिवाइड कर सकते हो अलग अलग सॉफ्टवेयर्स में अपने सर्वर के अंदर ऑब्वियसली। और उस सर्वर के अंदर आप टेस्ट भी रन जो करोगे उसके रिजल्ट्स एक्यूरेट आएंगे, क्योंकि अगर आप लोग वीपीएस में दो जीबी रैम वाली मशीन चलाते हो तो there are some constraints, there are some conditions जिसके अंडर वो रन हो रहा है वीपीएस। लेकिन ये जो डेडिकेटेड वाला दो जीबी रैम का कंप्यूटर है, ये एक्चुअल में दो जीबी रैम वाला कंप्यूटर है, एक फिजिकल कंप्यूटर रखा हुआ है दो जीबी रैम वाला जो कि आपको मिला हुआ है, और ये चलता भी बहुत फास्ट है क्योंकि ये शेयर नहीं किया जाता है। आपका जो वर्चुअल प्राइवेट सर्वर है, देयर इज अ चांस कि आपका जो Hosting प्रोवाइडर है वो कुछ इस तरह का सॉफ्टवेयर यूज कर रहा हो कि जब आपका कंप्यूटर आइडल हो तो किसी और को आपकी रिसोर्सेज यूज करवा रहा हो, there is a good chance कि ऐसा हो रहा होगा। तो डेडिकेटेड Hosting का मतलब कंप्यूटर आपका है, चलाओ बिंदास, बंद भी रखोगे ना तो वो रिसोर्सेज आपकी हैं, कोई और इस्तेमाल नहीं करेगा, एकदम डेडिकेटेड है आपका। अब एक टर्म बहुत ज्यादा पॉपुलर आजकल हो रहा है और वो है मैनेज्ड Hosting। क्यों पॉपुलर हो रहा है ये टर्म और क्या होती है मैनेज्ड Hosting? मैनेज्ड Hosting का मतलब ये होता है कि जैसे मान लो मुझे एक फ्लास्क ऐप अपनी डिप्लॉय करनी है और मैं अपने Hosting प्रोवाइडर के पास जाता हूँ, मेरा Hosting प्रोवाइडर मुझसे कहता है भाई साहब आपको एक फ्लास्क ऐप चलानी है ना, मैं कहूंगा हाँ। एक आपको उसमें डेटाबेस चाहिए ना, हाँ चाहिए माई सीक्वल डेटाबेस, वो कहेगा मिल जाएगा। आप इस बात की चिंता मत करो कि मैं क्या कर रहा हूँ, कौन सी Hosting यूज कर रहा हूँ, मैं शेयर्ड यूज कर रहा हूँ, मैं क्लाउड Hosting यूज कर रहा हूँ, मैं वीपीएस यूज कर रहा हूँ, मैं डेडिकेटेड यूज कर रहा हूँ, आप उसकी टेंशन मत लो। आपको तो एक डैशबोर्ड दूंगा मैं और मैनेज WordPress Hosting दूंगा, यानी कि आप डैशबोर्ड पे जाकर अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट को चलाओगे जो हमेशा अप होगी। एरर वेरर के बारे में आपको सोचने की जरूरत नहीं है, मैनेज मैं कर रहा हूँ उस WordPress Hosting को, वर्डप्रेस चलेगा। आपको एरर्स वगैरह बहुत कम, एकदम मिनिमाइज हो जाते हैं इस तरह की Hosting को इस्तेमाल करने में, और इसीलिए जो प्रोफेशनल्स होते हैं वो मैनेज WordPress Hosting का इस्तेमाल करते हैं when it comes to WordPress। तो इसी तरह की मैनेज WordPress Hosting को इस्तेमाल करके आपको एक डैशबोर्ड मिलता है। अगर आपका Hosting प्रोवाइडर आपसे ये कहता है कि आपको 100 वेबसाइट्स होस्ट करने की पावर देगा, तो इसका मतलब है एक्चुअल में वो आपको 100 वेबसाइट्स होस्ट करने का एक डैशबोर्ड देगा। अलग अलग आपकी वेबसाइट्स डैशबोर्ड में दिख कर आएंगी। अगर आप लोग एक डेडिकेटेड मशीन लेते हो तो प्रॉब्लम ये आ सकती है कि अगर आपने कुछ मिस कॉन्फ़िगर कर दिया उसके अंदर तो आपको एरर देखने को मिलेगा और आप बच नहीं सकते उससे, क्योंकि यार वो एक मशीन है, आपने अपने हाथ में उसका कंट्रोल लिया है, उसका टर्मिनल आपने अपने हाथ में लिया है, थोड़ा सा भी आप लोग गड़बड़ करोगे ना तो एरर तो देखने को मिलेगा। मैनेज WordPress Hosting में ये चीज हट जाती है। प्लस मैनेज WordPress Hosting में जो जो चीजें आप लोग चाहते हो वो सब आपका Hosting प्रोवाइडर मैनेज करके देता है। कभी-कभी आपको Hosting इस तरह से मिल जाती है कि आपको एड ऑन्स मिलते हैं अलग से, आपका Hosting प्रोवाइडर्स आपको कुछ एड ऑन्स दे सकता है। इसीलिए मैं Elementor Hosting को बहुत बढ़िया मानता हूँ इस मामले में। अगर आप लोग अपनी वेबसाइट बनाना चाहते हैं एलिमेंटर के थ्रू, जो कि मोस्ट ऑफ अस आजकल बनाते ही हैं वर्डप्रेस वेबसाइट एलिमेंटर की सहायता से, तो आप लोग एलिमेंटर की Hosting खरीदो जो कि आपको मार्केट रेट पर मिलेगी सबसे पहले। लेकिन फायदा क्या होगा आप लोगों को कि आपको मिलेगा एलिमेंटर का सब्सक्रिप्शन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, जो कि मेरे हिसाब से इज अ ग्रेट डील। और आप लोग एलिमेंटर के जो पेड फीचर्स हैं उनको फ्री में इस्तेमाल कर पाओगे, मैनेज्ड Hosting मिल जाएगी। और एलिमेंटर की मैनेज्ड Hosting की बहुत अच्छी रेटिंग है, अगर आप लोग मार्केट में जाओगे देखने तो आपको पता चलेगा रिव्यूज वगैरह काफी बढ़िया है, विच मीन्स ये रिलायबल है। आपको एलिमेंटर का सब्सक्रिप्शन देखने को मिल जाता है। फिर उसके बाद मैनेज्ड Hosting है, जिसका मतलब आप अगर एक से ज्यादा वेबसाइट को डिप्लॉय करना चाहते हो तो आप लोग कर सकते हो और आपके डैशबोर्ड में ही आपको ये सब करने के ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। तो इसीलिए मैनेज्ड Hosting जो है वो काफी बढ़िया होती है। अब मैं आप लोगों को कुछ फैक्टर्स बताना चाहता हूँ जिन पर आपकी Hosting कौन सी आप लोग यूज कर रहे हैं ये निर्भर करेगा। सबसे पहले तो कौन सा यूजर आपकी वेबसाइट को यूज कर रहा है। जैसे कि अगर मैं कॉलेज की वेबसाइट बना रहा हूँ, मान लो मेरा दो दिन डेमो चलना है, या फिर कभी-कभी तो दो मिनट भी चलता है डेमो कि यार टीचर को दिखा दिया काम हो गया अब घर जाओ। तो उस तरह की चीज अगर आप लोग बना रहे हो, सबसे सस्ती वाली शेयर्ड Hosting खरीद लो, कोई टेंशन ही नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग चाहते हो स्केल हो आपकी वेबसाइट, तो आप चाहते हो कल उससे पैसे कमाना, तो आपको फिर एक ऐसी WordPress Hosting लेनी पड़ेगी जो कि रिलायबल हो। और अगर आप लोग सीरियस हो, अगर आप एक सेकंड का भी डाउन टाइम नहीं चाहते हो तो मैनेज WordPress Hosting मैंने आपको ऑलरेडी रिकमेंड कर ही दिया है। लेकिन अगर आप एक प्रोफेशनल हो जो कि अलग-अलग चीजें ट्राई आउट करना चाहता है तो डेडिकेटेड भी आप लोग ले सकते हो, वो भी काफी बढ़िया, आपको रिसोर्स की तरफ से कोई प्रॉब्लम नहीं देगा। आपने कोई मिस्टेक कर दी वीपीएस में तो जरूर आपको एरर्स देखने को मिलेंगे, तो उसके लिए आप लोग तैयार रहना। फिर अगर आप लोग उसमें गलती से भी पीएचपी वगैरह अपडेट कर देते तो चीजें ब्रेक कर सकती हैं, या डाउनग्रेड भी कर देते हो, वर्जन चेंज कर देते हो, चीजें आपको ब्रेक होती हुई मिल सकती हैं। फिर इसके बाद टेक्नोलॉजी कौन सी आप लोग यूज कर रहे हो, किसी भी तरह की Hosting आप लोग करते हो, अगर वर्डप्रेस कर रहे हो तो मैंने वर्डप्रेस के बारे में कुछ बातें बताई। लेकिन अगर आपकी टेक्नोलॉजी कुछ और है, मान लो आप फ्लास्क ऐप यूज कर रहे हो, जेंगो ऐप यूज कर रहे हो, या फिर मान लो एंगुलर यूज कर रहे हो, तो डिपेंड करता है भाई कौन सी टेक्नोलॉजी है उस पर भी। जैसे कि मैं वर्डप्रेस के लिए तो मैनेज Hosting आप लोग को बताऊंगा, लेकिन अगर मैं एक स्टैटिक वेबसाइट डिप्लॉय करने की बात करूं, मुझे नहीं लगता उसमें कोई मैनेज करने की जरूरत है। आप एक डेडिकेटेड वीपीएस ले लो, डाल दो उसमें, that would be the fastest and most cheapest and easiest option. तो इस चीज पे भी जो है डिपेंड करती है चीजें। फिर क्या आपका प्रोवाइडर आपको सीडीएन दे रहा है कि नहीं। Elementor Hosting आपको सीडीएन देती है, काफी बढ़िया सीडीएन है, डिस्ट्रीब्यूटेड है, फास्ट होता है। आप लोग अगर इंडिया के सर्वर में अगर होस्ट कर रहे हो या फिर आप सैन फ्रांसिस्को के सर्वर में होस्ट कर रहे हो, कोई ऑस्ट्रेलिया से व्यू कर रहा है तो उसको कैश्ड कंटेंट देखने को मिलेगा, यानी कि आपकी वेबसाइट जो कि ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया में कहीं ना कहीं कैश हो रखी है, तैयार हो रखी है, आपके यूजर को वहीं के वहीं कंटेंट मिल जाएगा। और ये कैश अपडेट होती रहती है through out the entire world, जहां जहां ये कैश स्टोर हुई है। फिर इसके बाद एक और फैक्टर होता है कस्टमर सपोर्ट। क्या आपका वेबसाइट प्रोवाइडर आपको एक अच्छा कस्टमर सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है कि नहीं, क्योंकि कई बार आप लोगों को चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, कई बार चीज़ें काम नहीं करेंगी। क्या आपको कस्टमर सपोर्ट मिल रहा है, क्या आपका कस्टमर को सपोर्ट देने के लिए Hosting प्रोवाइडर हरदम तैयार है, बैठा है कोई ना कोई डेडिकेटेड इंसान। मैं बॉट्स की बात नहीं कर रहा हूँ, कई बार कई Hosting प्रोवाइडर्स बॉट्स भी लगा देते हैं और मे आई हेल्प यू, और फिर वहाँ पर एआई जनरेटेड कंटेंट दिखता रहता है, जो कि बहुत अनोइंग लगता है पर्सनली मुझे। एक डेडिकेटेड इंसान जब आपसे बात करता है, आप उसको प्रॉब्लम बता रहे हो, that is a different experience all together. तो कस्टमर सपोर्ट को भी आप लोग मद्देनजर रखो, जो भी Hosting ले रहे हो देखो भाई कस्टमर सपोर्ट है कि नहीं। आपको लगेगा मुझे जरूरत नहीं पड़ेगी, बट एक्चुअल में पड़ जाती है जरूरत कभी कभी। फिर इसके बाद Hosting डैशबोर्ड, कितना आसान है Hosting डैशबोर्ड को चलाना, क्या यूजर फ्रेंडली है, क्या चीजें ऑब्वियस हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि चीजें छिपी हुई हैं आपको पता ही नहीं चल रहा है क्या चीज कहाँ से होती है। तो इस फैक्टर को भी आप लोगों को मद्देनजर रखना है और ये भी जो है काफी हद तक आपकी चॉइस को इम्पैक्ट करना चाहिए। फिर last but not the least मैं बात करना चाहूंगा ईमेल Hosting की। अगर मैं CodeWithHarry डॉट कॉम बना रहा हूँ तो मैं चाहूंगा कि Harry at the rate code with Harry dot com मुझे मिले, या फिर मान लो कि कल मैं support at the rate code with Harry dot com launch करना चाहता हूँ तो वो भी लॉन्च कर सकूँ, या फिर मैं no reply at the rate of code with Harry dot com launch करना चाहता हूँ तो वो भी करूँ। आप अपनी अगर वर्डप्रेस वेबसाइट बनाते हो ना तो आप लोगों को वहां पर इस तरह की चीज एलिमेंटर में मिलती है, इसीलिए मैंने आपको रिकमेंड भी करी एलिमेंटर। एलिमेंटर का सब्सक्रिप्शन तो मिलता ही मिलता है, तो it's bang for the buck if you are using WordPress. मैं वर्डप्रेस की बात कर रहा हूँ यहाँ पर। और अगर आप लोग लोकली बना रहे हो वेबसाइट सब तो Hosting की कोई जरूरत ही नहीं है, आप लोग डायरेक्टली अपनी लोकल डब्ल्यू पी जो कि मैंने आप लोग को ऑलरेडी टूल बताया था उसमें बना सकते हो। जितनी मन चाहे अपने कंप्यूटर में वेबसाइट्स जो है वो आप होस्ट कर सकते हो। बस प्राचीन काल के लैपटॉप्स यूज मत करना, विंडोज एक्सपी वाले और पाँच सौ बारह एम बी रैम वाले लैपटॉप्स यूज मत करना, हाँ तब दिक्कत आएगी। लेकिन अगर आपके पास एक डिसेंट चार जी बी दो जी बी रैम वाली पीसी है, डिसेंट आठ जी बी तो मिनिमम मैं कहता हूँ सब लोग के पास होनी चाहिए यार अभी। हाँ मैं समझ सकता हूँ इस बात को, कुछ लोगों के पास कंस्ट्रेंट्स होते हैं, दैट्स टोटली फाइन, बट जब आप प्रोफेशनली काम कर रहे हो मिनिमम आठ जी बी आपकी रैम होनी चाहिए कंप्यूटर की यार, उससे कम मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा। उसके बाद आप लोग डेवलपमेंट करो अपनी पीसी में, बहुत अच्छी तरह से चलेगा लोकल डब्ल्यू पी नाम के एक टूल से, जो कि एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। सो आई होप कि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा, इंसाइटफुल लगा और आप लोगों ने कुछ नया सीखा। आप लोग का Hosting के बारे में क्या कहना है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.